हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य में काल विभाजन के बारे में, जो कि विभिन्न विद्वानों के द्वारा अलग अलग काल विभाजन किया गया है अलग अलग कालों को अलग अलग नाम दिया गया है तथा इनका जो वर्ष रहा है वह भी अलग अलग बताया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। इतिहासकारों, पहला है काल विभाजन। इतिहासकारों द्वारा हिंदी साहित्य का किया गया काल विभाजन इस प्रकार है। सबसे पहले आते हैं जॉर्ज ग्रियर्सन। ग्रियर्सन का काल विभाजन हम पढ़ते हैं। इनकी पुस्तक के ग्यारह अध्याय एक एक कालखंड को प्रस्तुत करते हैं, जिनके नाम हैं। तो जॉर्ज ग्रियर्सन की जो पुस्तक है, इनके पुस्तक में ग्यारह अध्याय हैं और इन ग्यारह <clears throat> अध्याय के अलग अलग कालखंड हैं। पहले में आता है चारण काल, जिसका समय रहा है 700 से 1300 ईस्वी। चारण काल इनकी काल विभाजन में पहला नाम आता है चारण काल। ग्रियर्सन के अनुसार पहला समय, पहला काल या आदिकाल को भी आप इसे कह सकते हैं कि आदिकाल को इन्होंने क्या नाम दिया है, चारण काल नाम दिया है आदिकाल को ग्रियर्सन ने, जिसका समय इन्होंने 700 से 1300 ईस्वी का माना है। अगला है पंद्रहवीं शताब्दी का धार्मिक पुनर्जागरण, पंद्रहवीं शताब्दी का धार्मिक पुनर्जागरण। फिर आता है जायसी की प्रेम कविता, नंबर थ्री में है। नंबर फोर है ब्रज का कृष्ण संप्रदाय, 1500 से 1600 ईस्वी का समय। अगला है मुगल दरबार। फिर है तुलसीदास रीति काव्य, जिसका समय इन्होंने 1300 से सोलह सौ बयानवे ईस्वी माना है। रीतिकाल का, रीति काव्य का समय जिसे इन्होंने रीति काव्य नाम दिया है, 1500 से तेरह सोलह सौ बयानवे का समय माना है। तुलसीदास के अन्य परवर्ती कवि, जो तुलसीदास के बाद अन्य परवर्ती कवि, इनके बाद के जो कवि रहे थे, जिसका समय इन्होंने 1600 से 1700 ईस्वी माना है। फिर आती है अठारहवीं शताब्दी, कंपनी के शासन में हिंदुस्तान। अगला है महारानी विक्टोरिया के शासन में हिंदुस्तान, महारानी विक्टोरिया के शासन में हिंदुस्तान। कुल मिला के इनकी ग्यारह खंड इनकी बुक के ये होते हैं। अगला काल विभाजन आता है मिश्र बंधुओं का काल विभाजन। मिश्र बंधुओं के द्वारा काल विभाजन इस प्रकार किया गया है, जिसमें कि पहला काल आता है आरंभिक काल। मिश्र बंधुओं के अनुसार जो पहला काल है वह है आरंभिक काल। आरंभिक आरंभिक काल के भी इन्होंने दो भाग किए हैं, पूर्व आरंभिक काल और उत्तर आरंभिक काल। पूर्व आरंभिक काल का समय 700 से तेरह सौ तैतालीस विक्रमी संवत माना है और उत्तर आरंभ काल, आरंभिक काल का समय तेरह सौ से तेरह सौ चौवालीस से चौदह सौ चौवालीस माना है। तो <clears throat> मिश्र बंधु ने आदि काल को क्या नाम दिया है? आदि काल को मिश्र बंधु ने क्या नाम दिया है? आरंभिक काल नाम दिया है। और आरंभिक काल के इन्होंने दो भाग किए हैं, पूर्व आरंभिक और उत्तर आरंभिक। ग्रियर्सन ने दिया था चारण काल नाम और मिश्र बंधुओं ने इसे नाम दिया है आदि काल को आरंभिक काल नाम दिया है। उसके बाद आता है माध्यमिक काल, जिसके भी दो भाग होते हैं, पूर्व माध्यमिक और प्रौढ़ माध्यमिक। अगला भाग है अलंकृत काल। अलंकृत काल जिसके दो भाग हैं, पूर्व अलंकृत काल, उत्तर अलंकृत काल। और जो माध्यमिक काल है, इसमें पूर्व माध्यमिक का समय इन्होंने 1445 से 1660 विक्रमी संवत का माना है तथा प्रौढ़ माध्यमिक काल का समय इन्होंने 1561 से 1680 विक्रमी संवत का माना है। अलंकृत काल की बात करें तो अलंकृत काल को भी इन्होंने फिर से दो भागों में विभाजित किया है, पूर्व अलंकृत काल और उत्तर अलंकृत काल। पूर्व अलंकृत काल में सोलह सौ इक्यासी से सत्रह सौ नब्बे विक्रमी संवत का समय आता है और उत्तर अलंकृत काल में सत्रह सौ इक्यानवे से अठारह सौ नवासी विक्रमी संवत का समय इन्होंने माना है। इसके बाद आता है परिवर्तन काल। परिवर्तन काल आता है, जिसका समय 1890 से 1925 विक्रमी संवत का माना गया है। और फिर आता है वर्तमान काल, जिसका समय 1626 विक्रमी संवत से अब तक का माना जाता है। तो इस प्रकार यह है मिश्र बंधु द्वारा किया गया काल विभाजन, जिसमें इन्होंने काल विभाजन करते हुए आरंभिक काल आरंभिक काल, माध्यमिक माध्यमिक काल, आरंभिक काल के दो भाग, पूर्व आरंभिक, उत्तर आरंभिक, माध्यमिक के दो भाग, पूर्व माध्यमिक, प्रौढ़ माध्यमिक, अलंकृत काल इसके भी दो भाग, पूर्व अलंकृत, उत्तर अलंकृत और उसके बाद परिवर्तन काल तथा उसके बाद वर्तमान काल यह नाम दिए हैं। अगला काल विभाजन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है। रामचंद्र शुक्ल जी ने काल विभाजन करते हुए नाम दिया है वीरगाथा काल, भक्ति काल, रीति काल और गद्य काल।
वीरगाथा काल का समय संवत दस सौ पचास से तेरह सौ पिछहत्तर विक्रमी माना गया है। भक्ति काल का समय तेरह सौ पिछहत्तर से सत्रह सौ विक्रमी माना है। रीति काल का समय सत्रह सौ से उन्नीस सौ विक्रमी माना है और गद्य काल का समय उन्नीस सौ से उन्नीस सौ चौरासी विक्रमी संवत का माना है शुक्ल जी ने। यह काल विभाजन शुक्ल जी के अनुसार है। अगर आपसे पर्टिकुलर किसी लेखक का या राइटर का नाम लेकर काल विभाजन पूछा जाता है तो आपको उन्हीं के अनुसार बताना होगा, क्योंकि शुक्ल जी ने आदिकाल को वीरगाथा काल नाम दिया है, जबकि मिश्र बंधुओं ने इसे आरंभिक काल नाम दिया है, ग्रियर्सन ने इसे चारण काल नाम दिया है। तो इस प्रकार अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग नाम दिए हैं। इसी के साथ ये क्लास हमारी आज की यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए क्लास में बने रहिए। धन्यवाद।